सो गैसे causa Realme जल्दी अपनी Realme X9 सेरीज के स्मार्टफون इंडिया में लॉंच करने वाला है जिसमें हमें Realme X9 5G and Realme X9 Pro स्मार्टफ। देखने को मिलेंगे pourfounds Realme X9 सेरीज के ये दोनों स्मार्टफों इंडिया की B.I.S certification साइट पर भी लिस्ट हो शुके हैं बट आज के इस वीडियो में मैं आपको Realme X9 5G स्मार्टफोन के रिगार्डिंग इंफॉमेशन देने वाला हूँ कि क्या कुछ स्पेसिफिकेशन के साथ हमें Realme का ये अपकमिन स्मार्टफोन देखने को मिलेगा एंड इसके अलावा इंडिया में कब तक लौंच होगा और प्राइस क्या रहने वाली है बट फैंस उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है चैनल पर फर्स टाइम आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजेए और आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपकी डिवाइस पे मिलते रहें आपकी बार यल्मी X9 5G स्मार्टफोन में हमें 90Hz की हायर स्क्रीन रिफ्रेश एट भी देखने को मिलेगी और 90Hz मेरे अकोर्डिंग 120Hz से बेटर भी रहती है विकोज 90Hz कमपेरिटिवली 120Hz से कम पाउर कंज्यूम करती है और आपको स्मार्टफोन में स्मूधनेस भी काफी बेटर देखने को मिल जाती है नेक्स्ट गैज प्रोसेसर टाइप की बात करें तो यहां पर चीज़ें इंट्रेस्टिंग हो जाती है विकोज रियल्मी X9 5G स्मार्टफोन में हमें कोलकॉम का लेटेस्ट कोलकॉम स्नेप डेगन 770 8G का पाउरफुल चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि फैंस डूल 5G कनेक्टिविटी को स्पोर्ट करता है और इसके अलावा एटी 770 8G 6NM आर्किटेक्चर पर बेस्ट है इसलिए काफी ज़्यदा पाउर एफिशेंट भी रहता है और गाइज बेंचमार्किंग के बेसेस पर बात करें तो इस प्रोसेसर का बेंचमार्क स्कोर हमें 5 लेक से उपर देखने को बिलेगा सो ओर रोल हमें Realme X9 5G स्मार्टफोन में परफोर्मेंस फ्लेक्सिब लेवल की देखने को मिलने वाली है बागी गाइज हाई ग्राफिक्स वाले गेम भी आप इस स्मार्टफोन में इजिली रन कर पाऊगे सो Realme X9 5G स्मार्टफोन आपके लिए एक बेटर गेमिंग ओप्शन हो सकता है एंड आप ग्वाइज रियर साइड केमरा की बात करें तो इस सेक्शन में Realme X9 5G स्मार्टफोन के रिगार्डिंग लेक्स वेर निकल कराये थे बेटर देखने को मिलेगी बट मेरे अकोर्डिंग आपको इस स्मार्टफोन में 4K 60 अप्पेस पर वीडियो रिकोर्डिंग का स्पोर्ड देखने को नहीं मिलेगा यहीं पर अगर फरंट केमरा की बात करें रियल्मी X950 स्मार्टफोन में हमें 6128GB, 8128GB, 12256GB रेम रोम के 3 ओप्शन देखने को मिलेंगे और इसमें हमें LPDDR4X रेम के साथ UFS 3.1 की फ्लेक्सिफ टोरेज भी देखने को मिल सकती है और गैज मुझे लगता है कि रियल्मी X950 स्मार्टफोन में हमें वर्चुल रेम का ओप्शन भी देखने को मिलने वाला है और गैज रियल्मी X950 स्मार्टफोन की बेटर लाइफ और चार्जिंग कपेसिटी को लेकर डिसकस करें तो आपको रियल्मी X950 स्मार्टफोन में चार्जिंग कपेसिटी फ्लेक्सिब लेवल की देखने को मिलने वाली है लाष्ट प Ambriz अदर डीडेल्स की बात करें तो रियल्मी X950 स्मार्टफोन में हमें डूल स्टिडियो स्पीकर्स तो देखने को मिलेंगे बट गैज लिक्स की माने तो हमें इस स्मार्टफोन में 3.5 mm हेडफोन जेक देखने को नहीं मिलेगा और फाइनली लॉंचिक और प्राइजिंग के रिगार्डिंग बात करें तो रियल्मी X950 स्मार्टफोन हमें इंडियन मार्केट में 22,000 से 25,000 के भी स्टाइटिंग प्राइज के साथ देखने को मिलेगा और इसके अलावा रियल्मी X950 स्मार्टफोन इंडिया में कब तक लोन जोगा इसका अभी तक कोई भी कन्फरमेशन नहीं है और अगर आपका वीडियो से related कोई भी question है तो आप मुझे comment कर सकते हो and once again अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे because आपको इस चैनल पर ऐसे ही smartphone से related वीडियो मिलते रहते हैं so मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर